आज की मेरी winter special recipe है कच्ची हल्दी की अचार की बहुत ही healthy recipe इसके धेर सरे फायदे हैं और सर्दियों के मुसम में से खाने से होने वाली चोटी मोटी बिमारीयों से बचा जा सकता है तो शुरू करते हैं कच्ची हल्दी का अचार बनाना यह मैंने 500 gram कच्ची हल्दी लिए तो स तारी हल्दी को मैंने चील लिया है अब इसे चोटी-चोटे टुकडों में कट कर ले या फिर ग्रेट कर ले हल्दी को ग्रेट करने के बाद mixing बॉल में निकाल लेंगे और धाकर साइड में रख देंगे अब यहां मैंने quarter टी स्पून कलोंची quarter टी स्पून मेथी दाना आदा चोटा चमच आजवायन एक चोटा चमच जीरा दो चोटा चमच सोफ एक चोटा चमच राई चार लोंग और बारा दाने काली मिर्च के लिए हैं तावे पर दो मिनट लो फ्लेम पर सबको हलका हलका भून लेंगे ताकि इसका मौश्यर निकल जाए और अचार लंबे टाइम तक अच्छा रहे ज्यादा ना भूने नहीं तो मसाला कड़वा हो जाएगा तो मसाले को मैंने हलका सा भून लिया है फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे अब एक बरतन में आधा कप सरसों का तेल गरम करेंगे तेल को अच्छा धुआ आने तक गरम करन है तो तेल अच्छा गरम हो गया है फ्लेम को बंद कर देंगे और तेल को थोड़ा ठंडा होने देंगे ज्यादा ठंडा होने नहीं देना है तेल थोड़ा गरम ही रहे और इसे टच कर सके तो तेल जब तक ठंडा हो रहा है मसाला पीस लेंगे तो मसाले को मिक्सर में डाल क इस तरह दरदरा पीसना है इसका बारिक पाउडर नहीं बनाना है अब इस मसाले को हल्दी में एड़ कर देंगे और यह मैंने लहसुन की दो छोटी कांठों को छील लिया है इसे भी मिक्सर में डाल कर इस तरह दरदरा पीस लेंगे और हल्दी में एड़ कर देंगे अब दो बड़ा चमत सेंधा नमक मिलाएंगे और सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे तो सभी मसालों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है अब अचार को खटापन देने के लिए आधा कप निम्बू का रस मिलाएंगे यह टोटल छे बड़े निम्बू का रस है नमक और निम्बू का रस अचार में नैचरल प्रिजर्वेटिव का काम करता है अब निम्बू के रस को भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तो तेल भी थोड़ा ठंडा हो गया है इसे आराम से टच कर सकते हैं अब इसमें दो पिंच हिंग और एक चोटा चमश लाल मरिश का पाउडर अच्छी तरह से मिलाएंगे हिंग अच्छी तरह से खुल गई है अब इसे अचार के उपर डाल देंगे तो यह आधा कब तेल बराबर अचार के लेवल तक आया है क्योंकि इसमें हमने आधा कब निम्बू का रस भी एट किया है एक बार फिर सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे तो यह बहुत ही हल्दी हल्दी का चार बनकर तयार है यह आपके खाने के स्वात के साथ ही हल्द को भी बढ़ाएगा और डाइजेशन को भी अच्छा रखेगा अब इसे एकदम साफ और सूखे काज के जार में या अच्छे कॉलिटी के प्लास्टिक के जार में भर लेंगे एक दिन बाद आप इस अचार को खाना शुरू कर सकते हैं तक सारे मसालों का फ्लेवर हल्दी में अच्छे तरह से आ जाएगा और ऐसे इस अचार को धूब दिखाने की जुरूरत नहीं है लेकिन अगर आप दो से तीन दिन धूब दिखा देंगे तो अचार की लाइफ भी बढ़ जाती है और स्वात भी बढ़ जाता है